अलो नमश्कार, कैसे हैं आप, मैंने पूतिभारी बहुत साफिप करती हूँ आप था अपने चैनल के, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे लिविंग वॉर्टर के वारे में, जैसे की मैंने पार्ट वन में आपसे बोला था, जब डॉक्टर पिस्वरुची ने हमें बताय याथर की थैलेसीमिया, टाइबटीज, पेट की खराबी, डिप्रेशन, मांसिक बिमारी जैसी बहुत सारी बिमारियों का हिलाज, वो अपने एक नई तकनीक से करने वाज है, डाइट उनकी पॉलो करके और साथ में लिविंग वाटर, लिविंग वाटर टीके आप अपने अच्छा पानी पी रहे हैं, अब हमें कोई जूरत नहीं अटेंशन करने की, कर भी हम बिमार होते रहते हैं, बच्ची प्रोग्लम में आ जाते हैं, इम्म्यूनिटी हमारे उतनी स्रॉंग रही नहीं है, क्योंकि हमारे पेट में मिंडर्स तो जाई ही ने रहे हैं, हम TDS को क करते हैं, जिसे पानी का स्वाध अच्छा हो जाता है, लेकिन बहुत सारे निट्रिशन पानी में से कम हो जाते हैं, लिविंग वाटर मतलब रनिंग वाटर भी आप बोल सकतो, जरने का पानी जैसा होता है, एक उचाई से जब जरने का पानी नीचे की तरफ आता है, तो उ क्या करें कैसे बनाए living water बिना जादा पैसे खर्च किये जिससे कि हर कोई living water पी सके अपने immunity strong बना सके और बहुत सारी विमारियों का इलाज घर पर ही कर सके तो आहिए आम जानते हैं कि living water को कैसे बनाना है घर पर तो आपसे अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक भी करेंगा पहला एकन को टैप करेंगा जिससे कि आपको नए वीडियो की अभी आप सीखने जा रहे हैं living water कैसे बनाए living water मतला spring water जरने का पानी डरे बेस्ट वाटर आपके बॉड़ी के लिए या तो आप जरने के पास चले जाए अगर नहीं जा पाएंगे तो उसको मिमिक करते वे आप खुदी घर पे उस तरह का कुछ पानी कर सकते हैं ly tap water सै तो आप देखिए जो टियारी करती हो तयारी कुछ ऐसे पहले तो कुछ पत्थर हे आपको जैसे यह पत्थर ने पत्थर और तो रुखम फान पत्थर बहुत है और इसने जैसे छाज तरह और इसके अलावा आपको इस प्रकार के मुरिंगा सीड्स आप देख रहेँ ये खटे करना इसको पाउडर बना देना ए इसके और फाइनली ये चारकूल आप देख रहे हैं वूट चारकूल तो यह इंग्रेडिंट्स है इसके अलावा यह copper का plate यह चाहिए, अब आप त्यार हैं अपने लिए living water बनाने के लिए, यह तीन मटके आप देख रहे हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, यह मटके में तो पानी collect होगा, और यह जो मटका, इस मटके के नीचे, यहाँ पे आपने hold कर दिये, तीन या चार hold कर दिये, छोटे छो आधे मटके तक आपको यह पत्थर भरने हैं, उससे चोटे पत्थर भरने हैं, उससे चोटे पत्थर भरने हैं, और उपर से बालू डालते रहना है, जब तक यह भरना जाए, और उसके उपर यह चार hold यह डाल देना है, दूसरे वाले में भी लगभाग ऐसा ही कुछ करना आधे तक और तीसरे वाले में आपको moringa seeds का जो powder बनाया था वो powder बला के डाल देना है और साथ में ये copper का plate रख देना है इस तरह से आप उमीद कर सकते हैं जो पानी आपने डाला वो धीरे-धीरे करके कुछ घंटों में करीब 7-8 घंटों में ये सारा पानी flow होता हुआ ठीक उसी तरह से जैसे spring का water flow होता है पाड़ों से पत्थरों से टक्राते हुए minerals को इखटा करते हुए वो आगे बहता है that is called living water उसी तरह से धिरे-धिरे flow होता हुआ और impurities अटपते चले जाएंगे और जो harmful bacterias है वाइरस है वो रुकते चले जाएंगे और ultimately यहां पे जो पानी म आते बग्दी तो इस यूर स्प्रेंग बटर इस यूर लिविंग बटर